नमस्ता साती में आपका साती विजिंदर सिंग आईए हम बात करते हैं UPCS रंखला के अंद्रगर अगली स्रीज में जिसमें जानेंगे कि जिस सरीके से स्टेड पीसी हो या UPC का एक्जाम हो वहां पे प्रिलियम्स मेंज और इंट्रवू के चरणों के उपरांत एक मेडिकल का भी चरण होता है लेकिन इन सब की नॉलिज के उपरांत अगर देखा जाए तो महत्पून रोल अगर देखा जाए तो आप सब लोग हिस्टी जोग्रफिक ऑनॉमी पॉलिटी सब ग्यान को इखटा क करते हैं इन घ्यान को इखता करने के प्रस्चात के एक विशियर बन जाता है कि कि इस तरीकर रिप्रिजियंट करना है उड़िजियंट करने के लिए देखा जाए तो उपि पीछिये तो उत्तर लेखन के कलाहें यह भी एक प्रिकार से कहीं न कहीं चरण में नॉर्ट होती सब्सक्राइब प्रिशन की दिमांड को नहीं समझपाएंगे कि प्रशन में क्या पूछा गया है और हमें रिप्रिजयन क्या करना है उसका न चाहिए लिखने के कि मलट ए उसकां नocarोप 213 काज़ा सब्सक्रिंग ca happyनियग आप सब्सक्राइब को कैसे को इसका जुथा लैए कि आप सब्सक्राइब की उपस्टे की अंवे लेए अग्यए की सब्सक्वाइब ብ से वगेरा में अलग-अलग तरह के क्या होते हैं किसी का भी एक मोडल आंसर नहीं होता है बट प्रिश्ण की सटीक रणीती को जानने के लिए आज हम चर्चा करेंगे कि आंसर रैटिंग कैंशे करनी चाहिए आंसर रैटिंग करते समय हमें किन किन बातों का ध्यान दयान रखना चाहिए ये पूरी करेंगे जैसा कि आप जानते हैं कि UPPCS के अंतरगत अगर यहां से देखें कि PT के अंतरगत दो पेपरों में कहिना कहीं नॉलेज का रोल है लेकिन इसके उपरान जब जाएंगे आप मेंस में तो मेंस के अंतरगत आप यहां पे जीएस के चार पेपर और ऐसे कि तीन ऐसे आपको लिखना पड़ेगा UPPCS में और साथ में ओप्सनल इन सम्में जो महत्मून रोल है इसके साथ हिंदी भी इसके साथ जो महत्मून रोल है वो बन जाता है उत्तर लेखन का आप कितने ही बिचारी खटा कर लिजेगा आपके दि बिचार आ रहे हैं अपने कलम से कैसे तालमेल मिलाना है तालमेल के साथ उसमें कैसे गती देनी है कभी-कभी देखा होगा आप लोगों ने कि हम लोग प्रस्टन को लिखते हैं तो अंतियम समय में टाइमिंग कम बचने की बज़ा क्या है तो यह सब प्रक्टिस का एक दार है तो इन सब्सक्राइब करेंगे कि आपको किन-किन बातों का द्यान रखना चाहिए आंसर राइटिंग करते समय तो यहां पर जीएस के फोर के फोर पेपरों में ग्यान इखटा करना एक अलग सिक्मेंट है लेकिन ग्यान को रिप्रिजन करना अलग बात है देखा जाए क कि लगभग आप 50% भूमी का मानता हूं कि कहना कहीं पढ़ाई नौलिज को इखटा करने के लिए लेकिन उसके बाद जो बजता है 50% पार्ट वो कहना कहीं रिप्रिजन करने की दायरे में आता है अगर आपके पास बहुत सारा ग्यान इखटा आपने कर लिया है चीज़ों जा सकते हैं इसकी आपस क्यों पढ़ती है कि ने देखा जाएँ तो महनत और सफलता के बीच में जो एक अंत्राल है वह कहना कहीं अनिवारत तो है लेकि समानुपतिक क्या है कारण है और उसका आपस में कोई संबंद भी नहीं संबंद क्यों नहीं है आप जान सकते हैं कि बिच्टाव्य करते हैं विध्यारती इसा नहीं कह सकते इसकां सकते हैं कि यह को Сам सफल हो जाएंगे Gör नमों के बीच में मुख्या जो पार्ट बन जाता है में वह क्या हैं मा strains क्या है मेहत लेखन अब उत्तर लेखन के लिए आप उत्तर लेखन में आपके दिमाग का जो प्रतिवियम हो जलगता है उत्तर लेखन में आपके दिमाग को बिचाज लगते हैं उत्तर लेखन में आपके घ्यान का जो एक आधार है वो भी जलगता है तो जब तीनों चीजे एक साथ मिल जाती है तो उत्तर लेखन की जो भूमी का है वो बहतर हो जाती है, अब हमें उत्तर लेखन करते समय किन-किन बिसेस बातों का ध्यान रखना चाहिए, यह बिसेस पॉइंट बन जाता है, तो इस पर हम डिस्कॉसिंग करेंगे one by one करके, जैसा देखा जाए, आप जानते हैं कि किसी भी परिक्षक को, किसी भी परिक्षक को यह जानकारी नहीं होती है, कि यह जो पुस्तिका है, वो आपके सामने किस उमीदबार की है, आपने उसमें क्या लिखा है, सिर्फ वो रिप्रिजेंट करेगा कि आपने किस दाइरे में कोशन की डिमांड के अधार पर अपना उत्तर ल दिखा है, वो प्रिजेंट की डिमांड को फुल्फिल करता है नहीं करता है, अगर प्रिजेंट की डिमांड को फुल्फिल नहीं करता है, तो आपको लेखन से लिए अगर बढ़िया नहीं आती है, तो कहीं ना कि आपके नमबर अच्छे प्राप्ट करने में ऐसा फ़ल हो होंगे दूसरी आपकी प्रस्यति क्या है इससे भी को लेना देना नहीं है तो इन सब बातों को बेसिकली कहा जाए आपका तीन घंटे के अंतरकत कैसा निस्पाधन रहा वहां यह सो करेगा एक्जामर के सामने कि आपने किस तरह की पढ़ाई की है किस तरह के आपके अंदर व होती है मेरा मानना है कि 50 परसेंट से अधिक तयारी के कोई भूमिका नहीं होती है आपने पूरी तयारी पूरे से लिए उसको दस बार बीस बार भी पढ़ लिया है और आपको कल रिप्रेजेंट करने की कला नहीं आती है तो आप नंबर कम प्राप्ट कर पाएंगे जो ये तया करता है कि आपको तीन घंटे में होने वाले मेंस में कैसा निस्पादन रहा ये तया करेगा आपका उतले लिखन आपने अपार गया निकटा करने के उपरांति उस तीन घंटे के अंद्रगत आपके पास ना कोई तथ्यार निकलाया ना कोई कंसेप्ट दिमाग में आप आ रहा है या फिर जितना भी आपने उस चीज़ को रिवाइद प्रक्टिस किया था वहां पर तीन घंडे में उसका निस्पांदर नहीं आ पा रहा है नहीं निकल के आ करफाता है वह समय कर दिमाग पर क्या है प्रेश आदा है अफर अने कि आपने प्रवारिंग की स्टाइग ऐसे लिखेंगे उसे लगेगा कि हाँ इसकी जो विचार जो का घ्यान है वो बिलकुल वेस्ट है तो उसके अधार पर कहीं आपकी फिलिंग से अटेजमेंट हो जाएगा आकरशन हो जाएगा आपकी तरब उसके वाद प्रशन का आंसर देने में कहीं आपको सही नंबर देने में आगे बढ़ेगा लेकिन अंतिम प्रशना कर बजिते भी उसको आप लोग दस की फिलिया जाता है तो इसका सिस्टेमेटिक बे क्या होना चाहिए बहुत सारे यह निकला चाहिए कि इन की प्राइबर थम एक आपको को बंजना पड़ेगा यहीं नहीं कि एक दिन में ही सारी उत्तर लेकर नाफ सीख जाएंगे एक लंबी यात्रा है वो लंबी यात्रा में आपके पास सब होगो सारे चरणों से गुजरना आपको पड़ेगा अप जानते हैं कि पिल्यम्स की तैयारी में की तैयारी इंट्रिविक तैयारी के अलग लग क्या धाचा है उस धाची में आप सोचें कि विवेत और में लिखें यह प्राग्राप में ये भी प्रश्ण बन जाता है तट्थ निखें समूचित क्या से करें कि अनुपात में लिखें कभी आप से किसी प्रष्ण में आलोचना ऐसा पूछा गया कि आलोचना कीजिएगा तो हम सारे नकालात्माध सब्दों को लिख द कि उस timing में आपकी hand writing और कैसी हो पाई है, hand writing आपके कहिना कहीं जो लेखन सेली का प्रारूप है यह भी एक कला है आपकी साफ सुद्री writing का मतलब यह है कि कहना कहीं exam को समझने में आनी चाहिए आपने ऐसी राइटिंग लिखी है कि सब्द तो बढ़िया लिखे हैं प्रारोब भी बढ़िया है, इस्टक्चर भी बढ़िया है लेकिन सेली के अंतरकत आपने जो समाहित किया डाटा है वो भी बहुत बहतर है लेकिन आपके पास साफ सुद्री राइटिंग नहीं है, एक्जामन उसको समझी नहीं पा रहा है, पढ़ी नहीं पा रहा है तो उससे क्या होगा, आपका लिखा हुआ कंटेंट भी है जो बेकार हो जाएगा, उसमें नंबर नहीं मिलेंगे नंबर कैसे मिलते हैं, इस साफ चीज़ आपके दिमाग में हैं, शिर्फ एक प्रिकार से कैसे एक्जामन को प्रभावित करें, अपने सब्दों से, अपने रेंट रैटिंग से, अपने बिशलेशन से, अपने तत्यों से, ये सारी चीज़े कहिना कहिए एक प्रक्रिस के मा में बड़ा सिग्मेंट बन चुका, तो इन सब पर हम डिसकर्शन करेंगे, अगला पॉइंट, उत्तर लेकर चरण के लिए अगर देखा जाए तो इससे स्टैफ है, आंसर राइटिंग के लिए, वो कई स्टैफ हों हम कनबर्ड कर सकते हैं, हर किसी स्टूडेंट के टीचर सुच के जितने भी विउस वगेर होंगे, जो भी आंक्डे होंगे, जो डाट अचोहगा इसको दिमाग में इखटा नहीं कर पाएंगे, और इखणा नहीं कर पाएंगे, तो आप के पास संप्जार को लिखने से पहले प्र exports कें समझ में आएगा, सुचिएगा जब आपको प्रसंद दिया है तो उसको कई हिस्सों में अपनी सुधार गनसा तोड़ लेना चाहिए जैसे अमाले कोई भी प्रसंद दिया है समझाओंगा सारी अभी आगे भी प्रसंद आपको डिसक्रसिंग करेंगे आपको प्रसंद दिया जाए तो उसको पहले हिस्सों में कनवर्ड कर लो कनवर्ड करने के बाद उसको सोचो कि इसकी दिमांड क्या है इसके आस्पेक्ट में क्या है उस सब्द की आस्पेक्ट में क्या है जब यह दिमाग में आपके बन जाएगा तो फिर क्या होगा या इसका conclusion या जो निश्कर्स है वो इस तरह के लिखना है एक हलका सा थोड़ा सा overview दिमाख में या फिर लिखे में बना लीजेगा जब बना लेंगे दिमाग को method पर सनौफस तरीके से एक उत्रलेखन को convert नहीं करेंगे overview के रूप में तब तक आप उत्रलेखन स्टार्ट करेंगे तो बीच बीच में कहना कहीं भटकेंगे रुकेंगे या फिर कुछ और लिखेंगे जो डिमांड नहीं यह प्रश्न की तो उसके बाद जब यह सब हो जाएगा तो next point बन जाता उत्र को लिखा कैसे जाए उत्र को लिखने के लिए जब start करेंगे तो पहले आपके दिमाग में ऑबर भी बन जाने चाहिए कि मुझे starting करके end कहां से करना और बीच में क्या लिखना है यह आपके दिमाग में picture हो जा कि उसे रुकना ना पड़े उसे लिखना उसे लिके सब्रस्क ज़ाइब लिखना में चाहिए कि आटाम उनला ना झाउट चाहिए और असा प्रवा नें तो आकर्षन नहीं बनेगा उसे तो आकर्षन करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा एक प्रभा लेना पड़ेगा तो यह सब बाते मुख्य हैं तो हम तुमसे डिसकर्शन करेंगे कि इस तरीके से उत्र लिखना चाहिए यह बहुत लंबी यात्रा है इस यात्रा में सब्सक्राइब क्या की गई है जैसे आप और अपराद में क्या अंतर होता है तो पहले पाप को बताईए फिर अपराद को बताईए फिर दोनों में अंतर बताईए तो जब यह चीज़े बनेंगी आपको सटी समझने वाली तो एक प्रेक्टिस के माध्यम से आजाएगी आपके साथ फिर कई बार ऐसा होता है कि एक प्रशन ऐसा होता है उसके अंदर भी कुछ उप्रशन चुपे होते हैं जब तक आपको उप्रशन समझ में नहीं आते हैं तब तक आप उप्रशन की डिमांड को नहीं समझ पाएंगे और प्रशन की डिमांड नहीं समझ पाने से क्या होगा उन्हों में आपस में कोई संबंध इस्थाफित भी नहीं कर पाएंगो संबंध इस्थाफित ना करने की बज़े से क्या होगा आप उसको बहतर आंसर लिखने में परिपक नहीं हो पाएंगे तो मेरा यहीं मानना है कि प्रश्ण को समझने के लिए कुछ करच के लिए कुछ एससी सब्द होते हैं जहां पे हम लोग confuse अथे हैं उसा приз क्षण के लिए दो प्रश्ण ро simple प्रश्ण को वaaSमननने लिए जो पर्शुचद कर दिया कई आप से लिखवा रहरा था इस परस्ट कीजिए तो आपने कुछ और कर दिया ये जब तक सब्दों को आप इनका सारांस नहीं समझ पाएंगे, अर्थ नहीं समझ पाएंगे तो उस प्रशन के डिमांड को भी नहीं समझते। आपने देखा होगा, प्रशन को समझने के लिए सबसे ज़रूट पॉइंट बंती है कि कि प्रुष्ट के किस आस्पेक्ट्र में प्रुष्ट को पूचा गया है यह दिःँnisse पहले, मैंने सब्धों इन सब्धों को समाहित किया है कि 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 स्तरीके सेaisonumin की更 प्रियोग किया गया इसको पहले हम लोग दिमाग में रखें और यह आपके दिमाग में रहेगा तो उससे क्या होगा कि आप उसके आधार पर उसका मुल्यांग करन समिक्षा परिक्षान जो भी पूछा गया उसके उसके उपरांद देखा जाए तो नंबर टू पॉइंट आपका बन जाता है कि प्रस्टने कतन में कि का इतने तारकिक हिस्से विद्वान है तारकिक हिस्तों का हंँमें कैसे करना है इसको रहें देखना पड़ेगा और उसके बाद उन को आपस जि fearmam का यई 혼자 देखना पड़ेगा कि दकते हूड़ों कि प्रबीशन कीजिएगा तो यहीडरां कीजिए किजिएगा अलोसना करें वर्डन करें विब्रण दें कुछ यह मुख्य सब्द मेंने आपके सामने रखेंएं जिनके हम चर्चा करेंगे कि अगर ऐसे सब्द रिजाएं तो हमें क्या करना चाहिए अब ऐसा नहीं कि परिक्षन कुछ भी लिखा है आप आप पने जो पढ़ा है वो ही चेप दिया तो ऐसा नहीं होता है सिर्फ एक प्रिकार का यह दिमाग में बजने वाली चीजों का डाटा है तो आपको विश्यत ध्यानी रखना पड़ेगा कि हमसे पूछा क्या गया है अगर आपने यह सब चीजे नही कुछ मुखित सब्द हैं यह जिन पर हम लोग आप डिसकुर्शन करेंगे और जानेंगे कि कैसे होना चाहिए जैसे आपके सामने यह है ब्याक्या लिखा हो कहीं वर्डन लिखा हो कहीं विवरन दिया गया हो कहीं इसपस्ट कीजिए यह लिखाया कहीं प्रकास डालिए अर्थ होता है सभी सब्दों का समान आश्य होता है मला लगभग आश्पासी होता है ऐसे प्रफणों में सबसे आध्या विध्यारत से यह पिक्षा की जाती है कि कहीं ना कहीं तथ्थों की गुजाईश की गई है कि कहीं ना कहीं आंकडों के आधार पर प्रश्ण का उतर सज जब भी आप किसी की तथ्थे को ये किसी आंसर को लिखते हैं तो हम मुख्य वाली बात पर ध्यान रखनेते हैं कुछ लोग यहां पर 1,2.3 पॉइंट कुछ लोग यहां से यह वाला इस्ट्रक्शर बनाते हैं कुछ लोग यह वाला बनाते पर और भी कुछ content होता होगा जो 5 पॉइंट लिखें मालने ते हैं आपने तो ऐसा करने से एक्जामन के दिमाग में एक वर्ड आ रहा है कि इसके अंत्रगत या इस विद्ध्यारती के अंत्रगत इस प्रशन को ले से इतने ही वियू है जहां उसने पॉइंटों में 2,4,5 लिख दिये हैं तो पॉइंटों स रास्ता मेरा माना जाता है कि आप इसको फोलो कर सकते हैं कि डारेक्ली हम लोग इसको ऐसा करने से लगा है कि इस तरह के पॉइंट उसके और भी बन सकते हैं तो कुछ ऐसी छोड़ी छोड़ी समस्यां चोड़ी गलतिया मैं आपको बताऊंगा जहां जिन से बचना चाहिए अगली यात्रा में पूरी यात्रा के तहत हम पूरी करेंगे इसकी आंसर राइटिंग को हो समझेंगे लास लिए के दो तीजों साल के फीपरों को डिसकसिंग करेंगे लेकरां गाएंगे और यौहां तो अब अगर दिमाग में पिक्चर बन पारी होगी कि अगर ये सब्द लिखे गए हैं आपके सामने ये वाले तो इनका अफेक्सा सिर्फ यह रहती है कि कहना कि आपको तथ्थे की अधिक गुंजाइस करता है एक्जामनर कि आपसे इसमें तथ्थे का नुकूल पेश किया श। अगला बनता है कि आलोचना-समिक्षा-समालोचना-परिक्षा-परिक्ष न रिक्षन उनिक्षन इसमद हैं- आपके सामने 4 सब दिए गए है 4-5 अलोचन कीजिए गा एसा लिखा गया है ऐसा समिक्षा की जिन्ट लिखा गया है लिकिन कीज़कु लिखा hai तो तो जब एसे प्रशन किसी प्रश्ण के अंत में दिए जाएता तो उसमें हमें बिस्ट्व कि क्या अच्छायां क्या बुराईयां है जब ऐसा पूचा जाएगा तो तब क्या करेंगे हम सिर्फ Python करेंगे कि क्या च्छायां क्या बुरायां लेकिन भी नाकरतम बाते लिखनी है मतलब जहां अलोशना वर्ड हैंसे वर्ड आ है बालेंस कैसे करेंगे गुण और दोस को दोनों को पक्षों पर ध्यान रखना है कि क्या इसके गुण है क्या इसके दोस है क्या अच्छाईयां है क्या बुराईयां है लेकिन दोनों को ध्यान रखना कहीं अनुपात में बरावर रखना है कि दोनों चीजे आपस में बराव तो क्या करेंगे आप सब बताएंगे ना क्या है अच्छाइया है क्या बुराईया है लेकिन फिर भी किस प्रक्ष में जादे जाएंगे तो ऐसे ही जब आप से मुल्यांकन या यह पूछ जाए तो वहां पर विशे दियान रखना है कि हमें उस विशे वस्तु का निरधारन क करते समय ज़ाद करना है रिखांगीत करना है कि कमी को Namen करेंगे तो वहां से इस दिमाग कितनी है इसका वी जिद्धान हमकरने का ब्डैकि दिमाग में आ रहा होगा कि मुल्यांकन जब लिखा जाए तो हम लोग क्या करेंगे आगे चलते हैं को आप दिमाग में रहेँ बीवेचन लिखा जाए प्रस्ण के अंत में तो वहां सिरु तर्थ्यो या कथन के आधार पर कहना करने के जो तर्थ विस्य होगा उसकी अधिक आपको व्याख्या करनी है उसकी उप्रांत अगर देखें बिशलेशन करें देखेंगा बड़े राम समझेगा विश्लेशन जहां लिखा गया तो वहां पर कोई भी जब आपको विश्य बस्तु कोई भी प्रसंद दिया जाएगा तो एक उसका एक सब्द होगा विश्य होगा उस विश्य को यह सोच कर लिखा जाए कि यह विश्य इसके मन में क्यों पनपा तो कैस कैसे हुआ कब हुआ कहां हुआ कितना कैसे यह पेंर लुक्त है करना उस बस ही बस्टे बतूं का उसका अधार करनी पड़ेंगे इसमें आगे चलते हैं सबसे बड़ा प्यूंट यह बन जाता है कि जब भी आप लोग उत्तर को लिखें उत्तर लिखते समय्य दो चीजों का विशेर द्यान रखे वोग दो चीजों में कौन कौन से चीजे हैं प्रमानिक्ता है और प्रमानिक्ता है और प्रमानिक्ता क्या है इसको इसको समझेगा बड़े रामस्री अब इसको समझने के लिए एक ही बात दिमागे में रखनी है कि प्रमानिक्ता होता क्य प्रश्ण जो बनाय गया है प्रश्ण की अपनी अलग धिमांड होती है और प्रश्ण की अपनी डिमांड होती है तो आपको कोई ठोस तथे लिखने पड़ेंगे जो विद्मान होना चाहिए आंकड़े ऐसी लिखने पड़ेंगे जो रियल हो वाले होनी चाहिए यह नहीं कि आपने अपनी दिमाग की सोच से कुछ ऐसा लिख दिया, जो आकड़ों में नहीं है, किसी चीज में नहीं है, आप यह समझ में आना चाहिए, कि यहाँ से कोई ऐसा ठोस या तथ्थ्य आपको तर्क लिखना पड़ेगा, जिन्हें प्रस्ण की डिमांड की गई है, जिसमें प तरब आकरसित होगा जब आकरसित होगा तो नंबर ओटोमेटिकली क्या हो जाएंगे मिल जाएंगे अब यहां से समझेगा कि जो वास्विक मांग पूरी हो जाएगी तो उससे को परिक्षा को लगना चाहिए कि अबस्ति ने किसी इसी विशय पर क्या है अच्छी अध्यन कर रखा है तो जब कोई विशय वस्तु परिक्ष्ण में दी जाएगी अब ठोस आंकडों के आधार पर ठोस तत्यों के आधार पर आउस परिक्ष्ण में लिखेंगे तो यह एक्जामन समझेगा कि इस विशय पर प्रशारती ने अच्छी तरीकी से त्यारी कर रखी है तो आ रुकने के बाद तो सोचेगा कि इस लाइन ने दूसरी लाइन को कैसे कनेक्ट किया है और जब वो रुक जाएगा तो फिर प्रभा नहीं बन पाएगा तो क्या होगा आपको नंबर ओटमेटिक लिए अच्छे नंबर नहीं मिलेंगे तो इस बात का बिसेध्यान रखना है कि जब भी आप प्रश्म को लिखें तो प्रभा का बिसेध्यान रखें एक प्रभाग्राफ दूसरे प्रभाग्राफ से कनेक्ट होना चाहिए और एसे हूँ से लगे कि हाँ इसके बाद ये चीज़े बैतर लिखी गई है एक लाइन दूसरी लाइन से कनेक्ट होनी तो यह बाता सहली के ओपर एक प्रभा का विश्य ध्यान आपको को रखना है और अगर वो रुखता है तो उसे लगेगा कि कहना कहीं बीच-बीच में कहीं भी रुखना ना पड़े कहीं कि रुखता तो लगेगा कि सब्दों को आपस में जोड़ा नहीं गया है परग्राफ भी नहीं जूड़े हैं तो यहां से बीच-बीच में जूड़ेगी यह बीच-बीच में बन जाता है कि अगली मुख्य बातों पर चाचा करें सब्दी सीमा का परलम कैसे करना अब सोची अब आपके पास 200व सब्दों में 200व आपको प्रुष अगला पोइंट यह बन जाता है कि बिंदों में किसी प्रशन का उतर बिंदों में में लिखें या प्राग्राप प्रवाप पे लिखें बहुत सारे teachers, बहुत सारे institute, बहुत सारे मैं कह सकता हूँ, अमीथ है यह अपने आप में, लेकिन सबसे बड़ी बात यह बनती है कि प्रशन की प्रकरती के उपर depend करता है कि प्रशन का जो उत्तर है, वो बिंदूव में होना चाहिए या प्रग्राप होना चाहिए प्रशन की प्रकरती क्या मांगती है, वो depend करता है कि प्रशन का आंसर किस चीज में हमें लिखना है, तो directly ऐसा नहीं कह सकते है कि प्रशन का आंसर डाग्राप में लिखने से, बिंदूव में लिखने से बहतर हो जाएगा, depend करेगा, जैसे example समझो, तथो कि अगर प्रशन की प पांच घटनाओं के बारे में कौन सी थी, अब यहां से आप से भारते सुतनता की घटनाओं के बारे में किरम में पूछ रहा है, तो जब ऐसा प्रशन आएगा, तो पहले थोड़ा सा बताओगे, कि भारते सुतनता आंदलन के बारे में बताओगे, उसके बाद जब यहां प्रश्विस चोट नहीं कर सके वहीं डाक्टर अमबेटकर ने जाती विवस्था के मूल प्रहार किया स्पस्ट किये अब जब ऐसा लिखोगे तो क्या करना पड़ेगा आपको कि डाइग्राम मैथट पर या फिर पर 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 करना पड़ेगा प्रश्विस चोट्राम मैंने आपको बता है कि खिर रहे हाँ मैं प्रश्ण की अपर प्रयों करें या ना करें प्रश्न की प्रकरति के उप़ डिपेंट होगा कि हमें उस प्रश्न का आंसर कि इस अनुकूल इस्तिती में लिखना है कि रेखा चितरों का प्रियोग करें या ना करें प्रश्न के उपर डिपेंट जैसे एक्जांबिल समझेगा हम निबंद में विखले साथ में जितने भी प्रशन है उनमें तो क्या करना है इंसे बचना है मतलब अगर निबंद में रेखा चित्रों को करेंगे तो वहां पर खुल के खेलना पड़ता है यहां सोट कर तुम माल रहे हो तो यह possibility नहीं आपको number अच्छे मिल जाएंगे तो बिसेद्ध ध्यान लखना है कि जितने भी लेकिन डिपेंड करता है कि कही ना कही प्रशन कैसे आए जैसे समझीएगा अपराद और पाप की धार्नाओं में अंतर इसपरस्ट करें दिखेगा देखना यह सब्द लिखा इसपरस्ट करें और मैंने बताया इसपरस्ट करने म लिए paragraph, diagram, रेखाचित्रों का प्रियोग कर सकते हैं हम लोग, clear, तो ये सब बात हैं आपको one-by-one करके हम लोग करेंगे, और अगर देखा जाए तो ये सब चीजे एक answer writing के तहाँ चलती रहेंगी, तो मुझे उमीद है कि थोड़ी सी जो briefing है आपको answer writing के परती, आपको समझ मे आई होगी, अगले class में हम लोग, अगले session में discussion करेंगे कि answer writing के लिए क्या-क्या parameters होते हैं, उस पर discussion करेंगे किसी भी question का, किसी भी question की जो demand होती है, वो क्या demand होती है, तीन demand होती है कि उसका intro कैसे लिखा जाए, दूसरा, उसका main part कैसे हो, चोथा, उसका conclusion कैसे हो, अब ये तीन पार्ट से मिलके कोई भी question मन जाता है, अब तीन पार्टों के लिए introduction कभी question मन जाता है कि introduction लिखें या ना लिखें, introduction लिखें तो कितनी line में लिखें, introduction किस तरीके सटीक स्रल बनाया जाए, या main part को कितना percentage part होना चाहिए, माल लिए 100% अगर part में से introduction देखा जाए तो 10 से 15-20% होना चाहिए, conclusion कितना होना चाहिए, यह प्रती प्रशन का conclusion लिखें या ना लिखें, यह बड़ा एक बिसे बन जाता है, तो इन सब पर हम बन वाई वन करेंगे, और मुल्भूत तरीके से बहुत सारे प्रशनों का अभ्यास भी करेंगे, जिनके बारे में जानेंग तथ्य को जोड़ें, आंकडों को जोड़ें, डाटा को जोड़ें, कंसेप्ट जोड़ें, कहां किसे समाहित करनी है, यह थोड़ी सी briefing मैंने आपके सामने बताई, लेकिन आगे हम चर्चा करेंगे पूरे एक पार्ट पर जो यह मुख्य परिक्षा में रोल अदा करता है, अगर मुख्य परिक्षा का आप पैटर्न देखें, तो सब सेड़ी की भूमिका होती है, और रिप्रेजेंट करने की भूमिका होती है, तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार, एंजवाय करें लाइफ के साथ जीन्दकी की यातरा है, इस यातरा के साथ उसकी एक फिल्म बना अनन्द भी आएगा, जब उस फिल्म को देखेंगे, आपकी फिल्म को, तो लोग देख के गदगद होंगे, वो गदगद होने के बाद जो उनसे सीखने को मिलेगा समाज को, वही आपकी सफलता का एक परनाम होगा, तब तक के लिए धन्यवाद.